चलिए सर स्टार्ट किया जाए। आज एक चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं कॉस्ट अकाउंटिंग का, और चैप्टर का नाम है हमारा process account. पहले हम नाम को अच्छे से वेरीफाई करेंगे, फिर क्वेश्चंस पे जाएंगे कि process account होता क्या है। और ये ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग, क्योंकि कॉस्ट का काम ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के अंदर होता है, तो उसी का पार्ट होता है आपका कॉस्ट process account. चलिए स्टार्ट करते हैं सर, क्या है process account. तो हमारा चैप्टर है सर, आपने नाम तो लिखा हुआ है लेकिन जब तक मैं अपने हाथ से नहीं लिख दूं तसल्ली नहीं होता। Process account, process account sir, process account होता क्या है वो चीजें देखेंगे। आप ध्यान से देखिएगा, सब कुछ एकदम समझ में आ जाएगा। अब मैं किसका एग्जाम्पल लूं, किसका एग्जाम्पल लूं, किसका लूं, चलो मैं टेन ईयर का एग्जाम्पल ले लेता हूं, ठीक है। ये टेन ईयर कैसे बनता होगा, टेन ईयर मैं इसकी आपको सच्चाई बता रहा हूं आज, टेन ईयर कैसे बनता है। सबसे पहले इसके पेपर्स आते हैं मेरे पास। पेपर्स आने के बाद मैं पेपर को देखता हूं, सॉल्व करता हूं और मैं एक पेन पेपर पे इसको सॉल्व करता हूं, और सॉल्व करने के बाद मैं इनको मेल कर देता हूं। मेल करने के बाद क्या होता है, उनकी टीम पूरी होती है जो कि इसको टाइप करते हैं। टाइप करने के बाद फिर दोबारा ये आता है मेरे पास। मेरे पास आने के बाद फिर मैं चेक करता हूं कहीं टाइपिंग एरर तो नहीं हो गया। टाइपिंग के बाद फिर दोबारा जाता है प्रूफिंग पे। प्रूफिंग पे जाने के बाद जब फाइनल हो जाता है कि सर ये फाइनल हो गया, फिर ये चला जाता है सर किस पे, प्रिंट पे। जब ये प्रिंट पे चला जाता है तो प्रिंट होने के बाद ये ऐसा नहीं है कि इतने छोटे छोटे पेज, इतने बड़े बड़े पेजेस आते हैं, इतने बड़े बड़े पेजेस, यानी 16 पेजेस, 16 पेज का एक शीट होता है। फिर उसके बाद आने के बाद वहां कटिंग होता है, कटिंग होने के बाद सारा अरेंज होता है। अरेंज होने के बाद फिर ये जो ऊपर वाला कवर पेज है, कवर पेज लगता है। कवर पेज लगने के बाद ये माल तैयार होता है। तैयार होने के बाद ये सारे डिस्ट्रीब्यूटर को डिलीवर किया जाता है। उसके बाद कहीं जाके आपको मिल पाता है। तो सर इतनी कहानी क्यों बता रहे हो हमें? इतनी कहानी आपको इसलिए बताया जा रहा है कि सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पे क्या-क्या हुआ ये देखते जाते हैं। सर सबसे पहले क्या-क्या हुआ वो मैं बताता जाता हूं आपको। सर सबसे पहले यहां अगर देखा जाए तो सबसे पहले एक पहली कॉस्ट, यहां पे क्या हुआ, क्वेश्चन पेपर। और जाहिर सी बात है क्वेश्चन पेपर मुझे देंगे तो मैं उसको सॉल्व करूंगा, और इसको सॉल्व करने की मैं लूंगा उनसे फीस, मैं लूंगा उनसे खर्चा। ऐसे थोड़ी ना है कि सॉल्व हो जाएगा, मैं उनसे फीस चार्ज करूंगा। तो मेरी यहां पे फीस आ गई, जो भी हमारी फीस है वो हमने लिया। इसके बाद जैसे ही क्वेश्चन पेपर सॉल्व हुआ तो एक और आ गया हमारे पास ये। सर यहां पे क्या हुआ, यहां पे टाइपिंग हुआ।
टाइपिंग हुआ। टाइपिंग होने के बाद फिर से कहाँ चले गया सर ये? ये चला गया सर यहाँ। सर यहाँ क्या हुआ सर? यहाँ प्रिंटिंग हुआ। प्रिंटिंग के बाद सर एक और प्रोसेस में आ गया ये यहाँ पे। यहाँ क्या हुआ सर? यहाँ बाइंडिंग हुआ। यहाँ क्या हो गया सर? बाइंडिंग हुआ। इसका मतलब सर आप आप समझ पा रहे हैं कुछ? ये पहले यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ काम खत्म होके यहाँ गया, फिर एक काम खत्म होके यहाँ आ गया। जब बाइंडिंग हो गया फिर इसको स्टूडेंट ने खरीद के अपने इस्तेमाल कर लिए और स्टूडेंट ने इसको पढ़ के एग्जाम दिया। तो ये देखो ये क्या है, दैट इज कॉल हमारा एक ये पूरा का पूरा क्या है प्रोसेस। तो हमें हर लेवल पे खर्चे होते हैं, हमें हर प्रोसेस का अकाउंटिंग जानना होता है, हर लेवल पे क्या होते हैं सर एक्सपेंसेस होते हैं। सर कौन कौन से लेवल के एक्सपेंसेस की बात कर रहे हो? सर यहाँ पे एक्सपेंस हो रहा है, यहाँ पे मेरी फीस है, इसके बाद टाइपिंग के पास स्टाफ बैठे हुए हैं, वहाँ पे कुछ खर्चे हो रहे हैं, ठीक है। तो आप एक बात देखना, जो यहाँ पे मैंने चीजें प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया, जो बनाया मैंने, वो सेम बना हुआ कहाँ पहुँच जाता है, आगे पहुँच जाता है। फिर इसके अंदर कुछ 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 एडिशन होता है, यहाँ स्टाफ मिलके करते हैं। फिर एक प्रोडक्ट तैयार हुआ, वो कहाँ चला गया सर, प्रिंटिंग में चला गया। फिर यहाँ पे प्रिंटर वाले इसको पेजेस पे प्रिंट करते हैं, प्रिंट करने के बाद जो यहाँ तैयार हुआ वो आगे फर्दर चला गया। फर्दर होने के बाद फिर हमें फाइनल मिल पाता है। तो प्रोसेस का मतलब क्या है सर? प्रोसेस का मतलब है जब कभी भी कोई भी प्रोडक्ट हम बनाते हैं तो प्रोडक्ट बनाने को कुछ हमारे इसके चैन होते हैं, उस चैन से गुजरने को प्रोसेस कहता है। हमें एग्जामिनर कहता है कि आप हो अकाउंटेंट, आप इसकी अलग अकाउंटिंग बताओ कि कितना यहाँ पे खर्चा वगैरह आ रहा है, आप इसकी अलग अकाउंटिंग बताओ कि यहाँ पे क्या-क्या लग रहा है, आप यहाँ पे अलग अकाउंटिंग बताओ। यानी इसको नाम दे दिया सर प्रोसेस वन, इसको नाम दे दिया प्रोसेस टू, इसका नाम दे दिया प्रोसेस थ्री, इसका नाम दे दिया प्रोसेस फोर। तो आपको सभी प्रोसेस को बना के और मुझे क्या बताना है कि क्या-क्या यहाँ पे होने वाला है। अब इन प्रोसेस के अंदर कुछ कुछ दिक्कतें आती है। सबसे पहले तो यहाँ के खर्चे, यहाँ के खर्चे और यहाँ के खर्चे वो सब के सब कुछ तो सिमिलर है और कुछ एकदम डिफरेंट है। जितने भी खर्चे हैं कुछ सिमिलर है और कुछ डिफरेंट है। पहला चैलेंज कि हमें हर किसी का खर्चा वगैरह मैनेज करना है। दूसरा, जब कभी भी यहाँ से यहाँ पहुँचता है, चलो मेरे क्वेश्चन पेपर में तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे ही ये टाइपिंग करते हैं, टाइपिंग करके जब आगे भेजते हैं ये, या प्रिंटिंग करके आगे जाता है, तो कुछ चीजें हमारे वेस्टेज हो जाता है। तो जब सामान हमारा वेस्टेज होता है तो वेस्टेज होने के बाद हमारे दो चीजें बचती हैं, एक या तो एकदम बहुत ज्यादा वेस्टेज हो जाता है या एक बहुत थोड़ा वेस्टेज होता है। तो एक हो सकता है हमारा नॉर्मल वेस्टेज हो और एक हो सकता है हमारा एबनॉर्मल वेस्टेज हो। तो दो तरीके का हमारा यहाँ पे क्या रहता है सर, दो तरीके का यहाँ पे हमारा वेस्टेज हो जाता है, नॉर्मल वेस्टेज और एबनॉर्मल वेस्टेज। तो होपफुली आपको एक चीज समझ में आ रही होगी प्रोसेसर। एक और उदाहरण दो तो ज्यादा समझ में आएगा। चलो अब हम क्या करते हैं, अब हम एक और उदाहरण ले लेते हैं। पहला प्रोसेस मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, ठीक है, क्योंकि ज्यादातर मैन्युफैक्चरिंग क्या आएगा, इसके बाद यहां जाएगा, फिर इसके बाद यहां जाएगा। हम एक कार बना लेते हैं, ठीक है, तीन प्रोसेस से गुजारते हैं। यहाँ पे इस कार के अंदर क्या हुआ, स्टील की बॉडी वगैरह, कार बना रहे हैं, मान लो कार बनाया यहाँ पे, तो यहाँ पे कार की स्टील की बॉडी बनी रॉ मटेरियल से। जैसे ही ये स्टील की बॉडी बन गई, सारी स्टील की बॉडी बनने के बाद ये सारी स्टील की बॉडी बन गई यहाँ पे कार की, ठीक है, ये प्रोसेस वन हो गया। इसके बाद यहाँ पे आ गया सर ये पेंट होने, यहाँ पेंट होने आ गया कार। तो जब सारी की सारी बॉडी पेंट होने आएगी तो जरूरी नहीं है कि सभी बॉडी अच्छे से पेंट हो जाए, कुछ डिस्ट्रॉयड भी हो सकता है। तो जब कुछ डिस्ट्रॉयड होगा तो उसको हम बोलेंगे नॉर्मल लॉस, नॉर्मल लॉस भी हो सकता है। जैसे ही पेंट हो गया, मान लेते हैं यहाँ पे फिनिशिंग होने हो गया, टायर लगने हो गए, टायर लगने आ गया, सारा का सारा कार बन के तैयार होने आ गया। तो जब सारा का सारा कार है, यहाँ पे मान लो छह है, छह से यहाँ से फिनिश होते होते यहाँ तक पांच ही आया है, तो भी यहाँ पे एक नुकसान हो गया, दैट इज हमारा कॉल नॉर्मल लॉस। तो मैं कहना क्या चाह रहा हूं सर, कहना यही चाह रहा हूं कि जब एक प्रोसेस से हम दूसरे प्रोसेस पे जाते हैं तो हमारा कुछ नुकसान भी हो सकता है। नुकसान दो तरीके का हो सकता है, नॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल लॉस। प्रोसेस का मतलब ही ये है कि हमें क्या करना है सर, एक जगह से सामान बना उसको दूसरी जगह शिफ्ट करना टिल फाइनेंस फिनिश प्रोडक्ट ना हो जाए। अच्छा सर, इसका मतलब ये रहेगा, ये है प्रोसेस का मीनिंग। पहले हम फॉर्मेट देखेंगे फिर क्वेश्चन पे आएंगे। सर फॉर्मेट कैसा बनेगा प्रोसेस का, कैसा बनेगा? मैं यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ, हालांकि हमारे एग्जाम के अंदर इतने बड़े प्रोसेस नहीं आते, दो से तीन प्रोसेस आते हैं कि तीन प्रोसेस का तो आइडल है कि आ जाता है आपका, ठीक है। तो एक बन गया अमाउंट, एक बन गया यूनिट, एक बन गया अमाउंट, एक बन गया यूनिट। मान लिया जाए मैं तो एक प्रोसेस बनाऊंगा और फटाफट से मैं बना दूंगा बाकी के प्रोसेस। चलो मैं लिख भी देता हूं, चलो लिख देता हूं पर्टिकुलर यूनिट, कितने यूनिट लगे, अमाउंट, कितने यूनिट लगे, अमाउंट। ये लो जी सर, तीन प्रोसेस बना रहा हूं मैं यहाँ फॉर एग्जांपल के लिए तीन प्रोसेस बना रहा हूं, ठीक है, तीन प्रोसेस बना रहे हैं। सबसे पहले का नाम रख दिया हमने प्रोसेस ए, फिर उसके बाद प्रोसेस बी, फिर उसके बाद, वैसे तो दो ही इनफ है, तीन क्यों बनाए, एक सवाल थोड़ी कर रहे हैं, वैसे तो दो ही इनफ है, हटाओ इसको, दो प्रोसेस हो गए। सबसे पहले प्रोसेस में लगेगा इनपुट, आप कह लो इनपुट या फिर कह लो मटेरियल।
कुछ सम यूनिट्स होंगे और उसका कुछ अमाउंट होगा। उसके बाद यहाँ क्या लगेगा सर, खर्चे होंगे, जैसे वेजेस, जिसको आप लेबर भी कह सकते हो, जैसे ओवरहेड, ये और भी खर्चे हो सकते हैं, जितने खर्चे आपके डल सकते हैं आप डाल दो। एक तरीके से ये हमारा ये अकाउंट बंद हो जाएगा। फिर जैसे ही हम यूनिट का टोटल करेंगे तो हमारा जरूरी नहीं है कि सारे का सारा यूनिट मैन्युफैक्चर हो जाए, कुछ हमारे लॉसेस हो सकते हैं, जैसे नॉर्मल लॉस, नॉर्मल लॉस, और कुछ हमारे हो सकते हैं एबनॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस के यूनिट्स होंगे और उसका अमाउंट, ये अमाउंट हमेशा क्वेश्चन देगा, क्वेश्चन में गिवन होगा, गिवन होगा कितने का, एबनॉर्मल लॉस का होगा, ये हमें क्वेश्चन नहीं देगा, ये हमें फाइंड करना होगा। कैसे निकालेंगे हम आगे देखेंगे। इसके बाद जैसे ही माल तैयार होगा तो ऐसा नहीं कि सारा हम नेक्स्ट प्रोसेस में भेज देंगे, कुछ तो हम क्लोजिंग रखेंगे, कुछ तो क्लोजिंग रख लेंगे कि भैया बचा लो, क्योंकि आगे जरूरत नहीं है तो मैं आगे ब्लॉक नहीं करूंगा, और जितना बच जाएगा उसे भेजेंगे हम अगले प्रोसेस में। तो यहां पे लिखूंगा प्रोसेस, भैया चला जा बी में, यूनिट चला जाएगा और ये चला जाएगा, ठीक है, ये दोनों साइड हमारा मैच रहेगा हमेशा। अब सर हमारे पास, ध्यान से देखो, ध्यान से सोचो, ध्यान से समझो, तो हमारे पास कुछ सामान आया, कहां से आया सर? प्रोसेस, प्रोसेस बताओ, जब ये प्रोसेस बी में भेज रहा है तो यहां पे जो मैं यूनिट लिखूंगा, जो पैसा लिखूंगा, वो यही वाला तो सेम आएगा, और वो कहां से आएगा साहब? प्रोसेस ए से आएगा। क्या प्रोसेस बी के अपने खुद के खर्चे होंगे? बिल्कुल होंगे ना, उसके खुद के अपने मटेरियल लगेंगे। सर मटेरियल तो ऊपर लग गया, अब फिर से लगेगा? बिल्कुल लगेगा। अब जब पेंट होने जा रहा है गाड़ी तो वहां पे पेंट का खर्चा होगा, तो पेंट भी तो मटेरियल है। अगर हमारा बुक बाइंडिंग होने जा रहा है तो वहां पे पेपर और बाइंडिंग दोनों का खर्चा होगा, वो भी मेरे लिए मटेरियल होगा, है ना सर? हाँ बिल्कुल, ये न्यू चैप्टर है। तो यहां पे मटेरियल, यहां पे आगे मटेरियल, और सर लेबर भी लगेगा? जी हाँ लेबर लगेगा। और कुछ लगाओगे सर? बिल्कुल ओवरहेड भी लगेगा, ठीक है। अब हमारे लॉसेस भी हो सकते हैं इसमें भी, तो कौन कौन से लॉसेस हो सकते हैं? नॉर्मल लॉस, नॉर्मल लॉस हो गया। सर नॉर्मल लॉस को कहां क्वेश्चन में गिवन होगा, इसके ऊपर हम डिटेल चर्चा करेंगे, वैसे डिटेल डिस्कशन करना होगा इस पे मुझे। इसके बाद कौन सा हो सकता है? Abnormal loss, abnormal loss unit के नाम से ये फाइंड करना होगा सर। इसके बाद अगर हमारा ये लास्ट प्रोसेस है तो हम क्या कर देंगे? फिनिश गुड्स कर देंगे, क्योंकि आगे तो जाएगा नहीं, फिनिश गुड्स।
फिनिश गुड्स। आगे तो जाएगा नहीं तो ये हो जाएगा हमारा फिनिश। और अगर कुछ बचा तो बचा, सेल किया तो सेल किया, हम धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे क्योंकि एक ही फॉर्मेट में हम सारी बातों का डिस्कशन नहीं कर सकते। तो ये बन गया साहब किसका सर, ये बन गया फॉर्मेट। किसका फॉर्मेट बन गया, प्रोसेस ए का। ये बन गया फॉर्मेट किसका सर, प्रोसेस ए का प्रोसेस और बी का प्रोसेस। हमें इतना ही क्वेश्चन करके दिखाना होगा कि आप प्रोसेस ए और प्रोसेस बी बना के दिखाइए। तो पहले सबसे पहले आपको समझना होगा सर, इधर के साइड देखो सारे के सारे खर्चे हैं, इस साइड में सारे के सारे खर्चे हैं, इस साइड में क्या है, नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस और क्लोजिंग स्टॉक। जैसे ट्रेडिंग होता था, याद करो ट्रेडिंग जैसा ही लग रहा है। और जो अगले प्रोसेस में जाएगा एक तरीके से सेल ही तो हो रहा है, तो उसे बाय साइड में दिखा दिया। यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए, फिर एक क्वेश्चन हम ट्राई करके देखेंगे। यहां तक किसी को डाउट है क्या? यहां तक किसी स्टूडेंट को कोई डाउट? क्लियर है सर? चलिए बच्चों ने बता दिया नो सर। आ जाइए एक क्वेश्चन आपके लिए देखते हैं, ये तो नहीं, ये तो बाद में देखेंगे। चलिए एक आपके सामने सवाल है, पढ़ लेते हैं इस सवाल को और आपके बिल्कुल अकॉर्डिंग करके दिखाएंगे, ठीक है। नॉर्मल लॉस क्या होता है सर, एबनॉर्मल लॉस क्या होता है, इसको बताएंगे लेकिन बाद में। कहता है 200 टन, भाई साहब 200 टन, अब कितने भी क्वांटिटी में हो, क्वांटिटी यूनिट है ये, 200 टन रॉ मटेरियल है, थ्रू टू प्रोसेस जाएंगे आपके, दो प्रोसेस के अंदर जाएंगे। प्रोसेस ए के अंदर जो 200 टन है उसकी कीमत होगी 2000 रुपए। प्रोसेस बी में कितना जाएगा वो तो निकल के पता चलेगा। लेबर की कॉस्टिंग दे दी, वर्क एक्सपेंस दे दिया। कहता है 10% of material wastage in the process, the wastage has been normal, wastage को नॉर्मल मानो, और जो स्क्रैप नॉर्मल वाला है वो पचास रुपए show the process number one, वो कितने का रियलाइज हो गया, जितना भी स्क्रैप है सब के सब पचास रुपए में बिक गए। हम इस पे चर्चा करेंगे, धीरे धीरे बात करेंगे। लॉस भी हमारे दो तरीके के होते हैं, कुछ बिक जाते हैं कुछ नहीं बिक जाते, तो हम उसको देखेंगे। तो एक ही कितने प्रोसेस बनाने हैं सर, दो प्रोसेस। ओके सर दो बना लेते हैं, ये लो जी, दो प्रोसेस ही तो बनाने हैं। लो बन गए दो प्रोसेस, इजी इजी फटाफट से दो प्रोसेस बना दो सर, एक बना दो सर प्रोसेस ए, यूनिट यानी टन कह लो आप, ठीक है, इसे टन ही लिख देते हैं, टन, टी ओ डबल एन, सिर्फ एन लिख देते हैं।
और अमाउंट पर्टिकुलर में अमाउंट आ गया। अब इसको दो प्रोसेस बनाने हैं तो हम एक काम ना कर लें सर, इसको कॉपी करके एक और बना लेते हैं। यही तो आसान काम होता है स्मार्ट बोर्ड में, और जल्दी सिलेबस खत्म हो जाता है फिर इसकी वजह से हमारा। चलो जी साहब, अब एंट्री करके दिखाओ, बड़ा हो गया बहुत जाहिर। तो सर पहले मैं इनपुट डाला सर कितने, 200 टन, जिसकी कीमत 2000, ठीक है, 200 टन डाला जिसकी कीमत 2000, फिर लेबर लगा 1000, टू साइड में आ जाएगा लेबर, लेबर 1000। अब मुझे आप बच्चे बताएंगे वर्क एक्सपेंस कहां दिखाऊं मैं, वर्क एक्सपेंस कहां दिखाऊं, आपको तय करना है ये, मैं डेबिट में दिखाऊं कि क्रेडिट में दिखाऊं वर्क एक्सपेंस, ये आपने बताना है। प्रोसेस बी भी बता दीजिएगा, बिल्कुल सारा करेंगे, क्लियर है। तो आप मुझे बताओ पहले वर्क एक्सपेंस कहां जाएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, बताइए, मैं आपका इंतजार कर रहा हूं। सर डेबिट में जाएगा। और एक मजे की बात बताऊं, इसमें डेबिट और क्रेडिट नहीं लिखना है, मैंने बोल दिया कि किधर जाएगा, आपने डेबिट बोल दिया, लेकिन यहाँ डेबिट क्रेडिट लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन समझने के लिए हम थोड़ा थोड़ा अकाउंट्स की तो हेल्प लेंगे ना, बिल्कुल ले सकते हैं sir. Work expense sir, work इस यूनिट वाले में कुछ नहीं जाएगा, ठीक है ना, यूनिट वाले में कुछ, कितना खर्चा हो गया भाई साहब, 500। अब क्वेश्चन कहता है भैया हमारा नॉर्मल लॉस 10% होगा, तो जितना इनपुट डाला उसका 10%, तो नॉर्मल लॉस, चलो ये भी पूछते हैं आपसे, बताओ कौन बच्चा बताएगा नॉर्मल लॉस कहां जाएगा, टू में जाएगा कि बाई में जाएगा, नॉर्मल लॉस किधर दिखाएं बताइए, जितने बच्चे ध्यान से देख रहे होंगे वो फट से जवाब दे देंगे नॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस किधर जाएगा, बाय में सुप्रिया का जवाब आ गया सर नॉर्मल लॉस लिखिए आप, बाय में लिखिए, ज्यादा ज्यादा ना मत बोलिए आप, सिर्फ बाय में इसको लिख दीजिए चुपचाप से। मैंने लिख दिया by normal loss, normal loss को एन एल लिख देते हैं थोड़ा शॉर्ट में। कितने हुए नॉर्मल लॉस, 10%। सर 200 यूनिट थे उसका 10% नॉर्मल लॉस हो गया, हाँ जी हाँ। कितने यूनिट हो गए, 20 यूनिट। नाउ पुटिंग 20 यूनिट्स, और 20 यूनिट्स कितने का बिका सर, क्वेश्चन कहता है इसको स्क्रैप में 50 रुपए का बेच दिया। समझिए आप 20 यूनिट ये निकाला हमने और ये बिक गया, यहां भी लिख देता हूं 200 इंटू में 10%। सर इसके बाद कोई क्लोजिंग स्टॉक नहीं है तो इसको क्या करेंगे, इसको हम भेज देंगे next process, that is process number B. अच्छा 1 और 2 है, 1 और 2 है तो 1 और 2 लिखेंगे, ए बी थोड़ी लिखेंगे फिर। 1 और ये आ गया सर 2 में, 2 में कितने प्रोसेस आ गए सर, एक बार फटाफट से टोटल किया जाए, 200, 3500, 200, 3500, सर कितने बचे 180। तो सबसे पहले यहाँ आ जाएगा टू प्रोसेस, प्रोसेस ए, यहाँ आएगा प्रोसेस कौन सा, बी, बी में जा रहा है, कितने आएंगे 180 पहुंच गए, कितने रुपए का सर माइनस कर दोगे 3450, यही पहुंच गए 3450। इसके बाद इसके अपने खर्चे, जैसे उसमें क्वेश्चन में दे रखा है लेबर, मटेरियल के आगे ब्लैंक है तो मटेरियल लगा ही नहीं सर, लेबर, लेबर कितने 500 रुपए, सर वर्क एक्सपेंस कितने, इधर ही आ जाएगा। सबसे आसान चैप्टर है भाई साहब ये, बस आपको करना है मन लगा के। 300, ठीक है, 300 आ जाइए। चलिए सर, क्या यहां भी नॉर्मल लॉस है? इसने बोला 10% of material wastage in the process, the wastage has been scrap 50। So process 1, हालांकि यहां पे सिर्फ बोला है प्रोसेस 1 बेचने करने को, एक ही प्रोसेस बताओ, प्रोसेस 1 बताओ, लेकिन मैं समझाने के लिए प्रोसेस 2 बता देता हूं। इसने सिर्फ बोला वेस्टेज प्रोसेस, इसमें कोई भी हम मान के चल रहे हैं कोई भी हमारा नॉर्मल लॉस क्वेश्चन में नहीं गिवन तो नहीं, हमने मान लिया है। तो क्या निकलेगा सर? बाय फिनिश्ड, फिनिश कितने हो जाएंगे सर? 180 और 180 3400 और 8, 8 4 12, 4250, 4250 और 180, तो सर 180 और 4250। मैंने पूछा बताओ यहां पे पर यूनिट कॉस्ट क्या आया, तो सर ये भी है बताना है, बिल्कुल simple sir, total cost divided by total unit. Sir total cost कितनी है सर? 4250। टोटल यूनिट कितने हैं सर? 180, तो यहां पे निकल जाएगा 4250। सर एबनॉर्मल लॉस निकालना होगा, निकालना होगा, वो सवाल में परसेंटेज देगा, वो हम आएंगे, वो तो मैंने फॉर्मेट में लिख दिया, जब हम आएंगे तो बात करेंगे उसकी, ठीक है ना। तो ये हमारा कॉस्ट आ गया तेईस रुपए इकसठ पैसे। अगर क्वेश्चन बाय द वे पूछ ले कि भैया इसका कॉस्ट बताइए पर यूनिट का क्या आएगा, तो इस तरीके से निकालोगे इन दोनों को डिवाइड करके। यहां का कॉस्ट पूछ ले, प्रोसेस 1 का कॉस्टिंग बताओ, तो प्रोसेस 1 का कॉस्टिंग होगा 3450 डिवाइडेड बाय 180, 3450 180, दैट इज 19.16। समझे सर? नॉर्मल लॉस में 50 कहां से आया, यही तो बच्चे पूछ रहे हैं सर 50 कहां से आया। 50 रुपए दे रखा है कि ये 50 रुपए में बेचेगा, जितना भी स्क्रैप होगा उसको बेच देगा 50 में, तो जितने का बिकेगा वो बाय साइड में आ जाएगा, क्वेश्चन गिवन रहेगा। बताइए इस वाले क्वेश्चंस में किसी बच्चे को कोई डाउट? इस वाले क्वेश्चंस में किसी बच्चे को डाउट? सर 3500 है, सर प्रोसेस 2 में भी नॉर्मल लॉस क्यों नहीं आया? मैंने माना है मानसी कि प्रोसेस 2 में कोई लॉस है ही नहीं अजम्पशन, क्योंकि इसने बोला सिर्फ 10% होगा प्रोसेस में, और क्वेश्चन में देखो शो प्रोसेस 1 बोला है तो 1 के हिसाब से बनाना था, लेकिन ये तो मैं एक्स्ट्रा बना रहा हूं आपको समझाने के लिए कि आगे ऐसे होगा, अभी आएगा तो पता चल जाएगा। सर 3500 है, किस बात, किसकी बात कर रहे हैं 3500? नहीं, ये टोटल कॉस्ट का मतलब ये नहीं है, जो कॉस्ट यहाँ पे निकलेगा इस कॉस्ट को कंसिडर करेंगे, इसके टोटल से मतलब नहीं है, नॉर्मल लॉस को माइनस करने के बाद देखेंगे।
समझ गए अमन? बताइए कोई डाउट यहां तक, किसी बच्चे का कोई डाउट? अगर डाउट है तो बताइए, नहीं तो फिर आगे बढ़ेंगे हम। क्लियर है सर? हर बच्चे का क्लियर होना भी चाहिए, बहुत जरूरी है। हैंड रेज कुछ बच्चे कर रहे हैं, मैं देख रहा हूं, लेकिन अभी हैंड रेज ऑप्शन काम नहीं कर रहा। आप सभी बच्चे कह रहे थे कि सर इसमें थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, तो मैं पुराने वाले सारे फीचर्स इसमें इस हफ्ते के एंड तक आ, या फिर मंगलवार बुधवार ए विद इन अ वीक आपको सारे पुराने फीचर्स फिर से और नए वाले और पुराने वाले सारे फीचर्स मिल जाएंगे, जिससे आपको परेशानी ना हो। सर रिपीट कर दो एक बार, एक बार रिपीट कर दो, क्लियर है? चलो रिपीट कर देते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा था कि हमारे 200 टन हम प्रोडक्शन करेंगे, जिसमें 200 टन मटेरियल का कीमत 2000 होगा, और प्रोसेस वन करेंगे तो उसमें लेबर भी लगेगा 1000 का, और उसमें वर्क एक्सपेंस भी लगेगा, और प्रोसेस वन के अंदर 10% का नॉर्मल लॉस हो जाएगा, कहता है 10% ऑफ मटेरियल is wasted, और जो वेस्टेज होगा नॉर्मल लॉस उसको हम पचास रुपए में मार्केट में बेच देंगे। सर लॉस को कैसे बेचोगे? लॉस का मतलब समझो, ये रहा मेरे पास ये सारा टेस्ट है। अब ये टेस्ट क्या है सर? अब आप मैन्युफैक्चरिंग हुआ, ऐसे ही टेन ईयर बच जाते हैं। इस टेस्ट को देखो मैंने फाड़ दिया, अब ये टेस्ट मैंने फाड़ दिया आपके सामने, सारा आपके सामने फाड़ रहा हूं। अब ये टेस्ट हो गया लॉस, खराब हो गया बिल्कुल। क्या ये बिकेगा मेरा? क्या ये बिकेगा या नहीं बिकेगा? साबुत पेज होता तो कुछ और रेट होता, फटने के बाद कुछ और रेट हो गया, तो बताओ ये बिकेगा या नहीं बिकेगा? तो जवाब है सर रद्दी में तो बिकना तय है। तो इसलिए जो भी हमारा वेस्टेज होता है, जो भी हमारा नुकसान होता है, जो भी हमारा नॉर्मल लॉस होता है, वो हमारा बिक जाता है, लेकिन एकदम बेकार कीमत, एकदम सस्ता कीमत मिलता है। तो जितने का भी बिकता है उसको बाय साइड में दिखा के हम अपनी कॉस्टिंग निकाले तो भैया पैंतीस सौ रुपए का खर्चा हुआ, जिसमें से पचास तो मिल ही गए, तो हमारा टोटल कॉस्ट चौंतीस सौ पचास का हुआ। इसलिए हमने इसको इस तरीके से किया हुआ है। तो नॉर्मल लॉस आ गया। बाकी प्रोसेस टू बोला नहीं था, नॉर्मल लॉस भी नहीं बोला था, तो प्रोसेस टू तो मैंने हालांकि बना दिया, नॉर्मल लॉस मैंने अजम्पशन ले लिया कि यहाँ पे नॉर्मल लॉस था ही नहीं, और उसी तरीके से सारा क्वेश्चन किया गया। बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट, किसी स्टूडेंट को कोई डाउट? नो सर, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है।